नमस्कार, वेबदुनिया समाचार में आपका स्वागत है। पेश हैं आज की प्रमुख खबरें। रेल बजट में नहीं बढ़ा यात्री किराया, माल भाड़ा भी यथावत। रेल मंत्री सुरेश प्रभु ने गुरुवार को अपने दूसरे रेल बजट में सुधारों का दूसरा चरण प्रस्तुत किया और किराया तथा माल भाड़ा बढ़ाए बगैर यात्रियों के लिए कई नई सुविधाओं की घोषणा की। वर्ष 2016-17 के लिए लोकसभा में पेश इस बजट में गरीब आम यात्रियों से लेकर उच्च श्रेणी के यात्रियों तथा दिव्यांगों तथा शिशुओं का ध्यान रखा गया है। गरीबों तथा मध्यम वर्ग के लिए नई रेल सेवाएं शुरू करने, सूचना प्रौद्योगिकी के इस्तेमाल को बढ़ावा देने, साफ सफाई और खानपान की व्यवस्था सुधारने, धार्मिक स्थलों को सर्किट ट्रेन सेवा से जोड़ने, रेलवे के लिए एफएम रेडियो स्टेशन चलाने के प्रस्तावों से रेल बजट को यात्री मित्र बजट का रूप दिया गया है। इसमें रेलवे की आमदनी बढ़ाने के लिए माल वहन के दायरे का विस्तार करने, नई पार्सल नीति, logistic park, warehouse, auto hub के माध्यम से अतिरिक्त आय सृजित करने के लिए साथ ही ऊर्जा दक्षता और IT प्रबंधन के माध्यम से हजारों करोड़ रुपए की बचत करने के प्रावधान किए गए हैं। प्रधानमंत्री ने बजट की सराहना की, विपक्ष ने की आलोचना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि यात्री भाड़े में किसी प्रकार की वृद्धि नहीं करने वाला रेल बजट सभी वर्गों के लिए है, जिसमें राष्ट्रीय परिवहन विभाग को पुनर्संगठित करने और उसमें नई जान डालने के लिए एक दृष्टि पेश की गई है। उन्होंने कहा कि इस बजट में हाई स्पीड और सुरक्षा के साथ ट्रेनें उपलब्ध कराने का भी लक्ष्य रखा गया है। वर्ष 2016-17 के रेल बजट को यात्री केंद्रित बताते हुए मोदी ने कहा कि यह देश में नई जान डालने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करेगा। IT के साथ बजट में निवेश को महत्व दिए जाने को रेखांकित करते हुए मोदी ने कहा कि पिछले साल में हमने काफी सफलता देखी और यह बजट इसमें और सुधार का प्रयास है। गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने इसे दूरदृष्टि वाला बजट बताते हुए कहा कि पिछले 60-65 वर्षों में जो नहीं हुआ वह इस बजट के माध्यम से पूरा होगा। संचार एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा कि यह बजट भविष्य का रोड मैप है। केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू और राजीव प्रताप रूडी ने भी बजट को अच्छा बताया है। दूसरी ओर लोकसभा में कांग्रेस के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि इसमें नया कुछ भी नहीं है। ढांचागत सुधार की बात करने वाला यह बताने को तैयार ही नहीं है कि पैसा कहां से आएगा। पूर्व केंद्रीय मंत्री शशि थरूर ने कहा कि इसमें रेल बजट जैसी कोई चीज नहीं है, इसे सिर्फ शब्दों के जाल में फंसाकर रहस्यमयी बना दिया है और जनता के लिए इसमें कुछ भी नहीं है। माकपा के मोहम्मद सलीम ने रेल बजट को शब्द जाल करार देते हुए कहा कि इसमें कुछ भी नया नहीं है। इसके साथ ही आम लोगों ने भी बजट पर मिलीजुली प्रतिक्रिया दी।
ठीक बजट है, इसको गलत भी नहीं बोल सकते कि सहूलियत दी गई यात्रियों को। बहुत सी सीनियर सिटीजन को 50% कोटा करने का किया, महिलाओं को सुरक्षा को लेकर करके करने को कहा गया, जो यात्रियों की सहूलियत के हिसाब से अच्छा भी है और इंदौर हमारे लिए, इंदौर वालों के लिए निराशाजनक भी है।
सबसे अच्छी बात यह है कि कोई जो किराया नहीं बढ़ा है, आम मतलब जो पब्लिक के लिए किराया नहीं बढ़ा है, रेलगाड़ी का किराया नहीं बढ़ा है, तो मतलब ये कुल मिला के ये सब चीज़ें हमारे लिए आम आदमी के लिए तो बेस्ट है। सुरेश प्रभु जी ने एक बहुत अच्छी चीज़ की है कि अभी तक जो टिकटिंग होती थी वो 200 टिकट्स पर मिनट्स था, लेकिन अब उसको एक्सटेंड करके 700 टिकट्स पर मिनट्स कर दिया गया, जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है। अब आराम से ई टिकट आपको अवेलेबल हो सकती है।
सुरेश प्रभु ने कहा, रेल बजट में विस्तार एवं क्षमता बढ़ाने पर जोर। रेल मंत्री सुरेश प्रभु ने कहा कि रेल बजट में रेल तंत्र के विस्तार और क्षमता बढ़ाने पर जोर देते हुए आम आदमी और दैनिक यात्रियों के हितों की रक्षा की गई है। प्रभु ने संसद में रेल बजट पेश करने के बाद संसद परिसर में संवाददाताओं को दी अपनी प्रतिक्रिया में कहा कि रेल के सामने चुनौतियां बहुत बड़ी हैं और लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करने का भार भी है। सीमित वित्तीय संसाधनों के बावजूद रेल बजट में चुनौतियों का निदान और आकांक्षाओं को पूरा करने का प्रयास किया गया है। उन्होंने कहा कि वित्तीय संसाधनों की कमी के बावजूद इस वर्ष रेल बजट में 1,36,000 करोड़ रुपए का इजाफा किया है। रेल बजट में 4 नई गाड़ियां चलाने का ऐलान। रेलवे हमसफर, तेजस और उदय नाम से विशिष्ट गाड़ियां चलाएगा। सुरेश प्रभु ने कहा कि हमसफर गाड़ी में सिर्फ तृतीय श्रेणी वातानुकूलित यात्रा की सुविधा होगी, इसमें भोजन की व्यवस्था वैकल्पिक होगी। तेजस गाड़ी की रफ्तार 130 किलोमीटर होगी और यह रेल यात्रा भविष्य को दिखाएगी। इसमें मनोरंजन, वाईफाई, स्थानीय भोजन आदि की व्यवस्था होगी और यात्रियों की संतुष्टि करने का हर प्रयास होगा। व्यस्त मार्गों पर उदय नाम से उत्कृष्ट डबल डेकर वातानुकूलित गाड़ियां चलाई जाएंगी, जिनमें यात्रियों की वहन क्षमता 40% अधिक होगी। लंबी दूरी के लिए अंत्योदय एक्सप्रेस चलाई जाएगी, जिसके सभी डिब्बे अनारक्षित होंगे। इसके साथ ही लंबी दूरी की गाड़ियों में गरीबों के लिए 3 से 4 दीनदयालु कोच जोड़े जाएंगे। ये थे अब तक के मुख्य समाचार। और ज्यादा जानकारी के लिए लॉगिन कीजिए हमारी वेबसाइट www.webdunia.com। नमस्कार।